नमस्कार आप तमाम दर्सकों को सिटी नीज मुझपरपुल में स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ प्रकाश जा। चलिए एक नदर डालते हैं आज के प्रमुक सुर्खियों की ओर। हेडलाइन की प्रायोजक है चुन्निलाल मेगा मॉल। मतगणना की तयारी जिला प्रशाशन ने पूरी कर ली मंगलवार को प्रत्यास्ति का भाग का फैंसला होगा। महिला शल्प कला भवन को बनाया गया है। महिला शल्प कला भवन मध्यमिक विद्याले में पार्किंग की व्यवस्था की गई है। महिला शल्प कला भवन कॉलेज में मतगणना की जाएगी। जिसे लेकर सारी तयारिया पूरी कर ली गई है। वहीं SDO पश्चिमी ब्रजेश कुमार ने बताया कि पश्चिमी शेत्र में हुए चुनाव की मतगणना बीबी कॉलीजी एट में की जाएगी। जिसे लेकर बिहार विद्याले परिक्षा समीती के प्रांगण में प्रार्किंग बनाया गया है। और वहीं प्रत्याशियों को इंट्री भी दी जाएगी। साहिब कंज में सबसे जादा मतदान केंद्र होने के कारण वहां के काउंटिंग में थोरा विलंब हो सकता है। बाके जगा पर बारा बजे तक रिजल्ट आने की संभावना है। वहीं उन्होंने बताया कि इस बार सभी टेबल पर वेब कास्टिंग की वैवस्था की गई है। जहांसे काउंटिंग को लाइव देखा जा सकता है। और जो आरो हैं यह अरो हैं वहँ जायेंगे। और वणलने थाइत किया हैं कि जो हम लोग को महिरा सकुन काला महर विदल है। तो कोई भी कंड़िडेट होंगी या उनके एजेंट होंगें। उनकी सबीगा हैं जो मीडील स्कूल है मेश के भी कही हैं। उसी के परिशर में लगाएंगे और जो मतगाना करमी हैं उनका केवल बाइक वाले उसका परिशर के अंदर लेगा और हम लोग थाना देश को भी निदेश दिये हुए हैं कि जो हम रूट रहेगा उसके आवाज आई मियावागों को सुचार गूरूप से रखा जा जाए और पांच-बाइच टेबूल लगाया गया है तो पांच-बाइच टेबूल के अंतरगा जो भी OCR कैमरा है सारा इन चीज उसमें विवस्ती थे और हम लोग परियास करने कि सांतिपून हों लोगा दो घंटा से दो घंटा में लगवाब समापती हो जाएगा जो 18 दिसमर को जो का महिला सिल्पकला महबिद याले में और साहब गंज बरुराज के मतगारना का कार्ज वीवी का लिजेट मुझफरपूर में होगा सारी तैयारिया पूरी कर ली गई है पांच-पांच टेबूल लगेंगे और उमीद है कि दो से तीन घंटे में हम लोग सभी परिणाम प् अब जो आएंगे लोग मतगर्णा में जो एजेंट लोग आएंगे उनकी गाड़żeं कों कहां काहां लगे है कि अबसे पालि बता दिया गया और पूरा मैदान खाली है, आप देखे ही होंगे, और थोड़ा सा समय यहां लग सकता है, साहभ गंजगर परिशत का क्योंकि वहां पर कुल 45 मतदान केंदर हैं, जो कि 10 चरणों में उनका परकाशन हो जाएगा, हम कोमीदे को भी 3-4 गहंटे में वहां का भी परणाम आप सब कोई सामने होगा, किसी परकार की कोई समस्या नहीं है, मतदान जो हुआ है, उसकी मतदान का कार्ज सुबह आठ ब़ए से परारम हो गया, और बारा ब़ए तक हम कोमीदे के साहरे परिणाम आ जाएंगे, किसी परकार की भी समस्या से सुलजने वहां पर सुलजने के लिए व की है, वो सी आर की परियाप्त व्यासता है, उसका जो कमिशन के द्वारा वेफ कास्टिंग होता है, वो भी रहेगा, तो कुल मिला जुला करके संपूर्ण तैयारी हो चुकी है, कल के मतदाना की दुभा गाउं इस्थित, बुढ़ी गंड़क नदी में मचली पकड़ने गए एक व्यक्ति दूबने से मौत हो गई काफी खोजबीन की गई लेकिन शव नहीं मिला, वही थोड़ी दूर पर उनका चपलवा गंचा नदी किनारे देखा गया, तब इसकी सूचना ग्रामिनों ने SDRF की टीम को दी, SDRF की टीम ने तालाज शुरू किया, जब जाकर सुनील का शव मिला, खेद घुमे गिया, खेटिवती करता था, कमा कया, खेद घुमे गिया, खेद घुम के गिया, पसलान करने, अब हुआ लेक लगा तो खोजबीने उजने चानमिन लोग कड़े लगा, यह सब गया, अच्छा, चानमिन के कहीं तो नहीं मिला, आप लोगो कैसे पता चला कि व अच्छा बजे मिला है, आई मिला है लगवाई गारा बजे सरहे गारा बजे थोते, यह से मजदूर आदमी है, मजदूरी करके आए गए, सोचे जाते हैं, ढाब में खेथा, खेती देखेंगे, या देखा आनदी में निहाया, आया हुआ से, तो हम सब सोचे जे होगा कि द आए से, मां भी एर्शाँ, अपरी सुधा थे, साथी सुधा थे, चार बच्च्छा थे, नान गदेल, जारे दू लड़काई, दू लड़का दू लड़की, जा उ पंदू होगा लड़की कर, यह ना यह बरकी वाले है, पांच, सब सल के होगाई, यह यह बरकी बाले है, मिला है अठना नौव बजे में देखे गए थे धाब खेती उती करने के खेती देखने कुने गए तो पूछे का जा रहे है भजी आ तो बला हम खेत घूमने जा रहे हैं पर कुमने उन्हें गए हुआ वह नीप निहाया क्या हुआ उनको ते गए सुवे पर गए देखे कपरा हुआ है कपराद देखे तो उनका अथी है सबात हुआ तो पेनम से खोज मीटों में लागे उनको खोज मीच के लाए हुआ तो आज इकला कल नहीं मिला था क्या नाम था उनका सुनिल सानी कितना उनको होगा 27 साल होगा साधी सुदा है चार दो लड़की है दो लड़का है तिलक मैदान डिजनी लैंड मेला धूम मचा रहा है यहां पूरे परिवार के साथ कम्प्लीट इंजोई पैकेज है बच्चे हो या जवान महिला और पुरुष सभी लोग जूलो का मज़ा उठा रहे हैं इसके अलावा यहां खाने पीने की भी एक से बढ़कर एक स्टॉल लगी हुई है साथी खड़िदारी के लिए भी एक स अच्छा लगा है बहुत बहुत ही ज्यादा मजा रहे हैं बच्चे ज्यादा इंटर्टेन्मेंट कर रहे हैं और यहां का व्यवस्ता भी बहुत ही अच्छा है जैसे तो जंपिंग मिकी मॉउस ऐसे तो टावर ब्रेक के ड्राइगन टोरा टोरा यह सारा जूला है लेकिन बच्चों के लिए इंटर्टेन्मेंट के लिए बच्चों के मिकी मॉस है जंपिंग है मिनी ट्रेन है वाटर बोट है बच्चों का लिकेप्टर है बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा जी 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 उलेन कपरे का है स्टोर लगा हुआ है नहीं अंदाज में डिजनी लैंड मेला लगाई गई है। किसमस के लिए विजना है हमारे लिए बचों के लिए यहां किसमस ट्रीक की बिश्ता की जाएगी जो मुक आकर्सन रहाएगा। साथी साथ जुलो पर विश्त डिसकाउंट रहाएगा। 25 ताडिक से लेकिए दो ताडिक तक जो बच्चों, फैमली, मैलाओं के लिए विश्त कर एक आकर्सन का केंद बना हुआ है। तिलक मेजा निलेंड मेला, ये सुबह बाड़ा बज़े से रात के दस बज़े तक आरम रहाता है। मेर परत्यासी राकेश कुमार साहु ने वाड 31 और 32 में जन संपर के दावरान लोगों से बोर्ट देने की अपील की। मुझापरपूर नगर निगम चुनाब में अब कुछ दिन ही सेस बच गये हैं और जन परत्यासी राकेश कुमार साहु ने बताया कि वाड 31 और 32 में रोट की स्थिति इतनी जरजर है कि लोगों को आने जाने में काफी कठनाई होती है। उन्होंने जनता जानादर्ण से अपील की कि अगर मैं जीतता हूँ तो सबसे पहला प्रात्मिक्ता रहेगा कि सरक नाला और प्रदोशन मुक्त सहर बनाऊंगा। मेर परत्यासी ने कहा कि इस बार किसी भी सिंडिकेट और कीमेकर को नहीं चलेगी क्योंकि इस बार जनता चुनकर मेर कुरसी पर बैठेगी। उसके बाद वाड 31 और 32 के जनता के साथ बैठ कर एक जनसभा का आयोजन भी किया गया और सम्बोधन करते हुए सभी को अपने किये हुए नगर निगम के खिलाप ब्रोद परदसन और यूजर टेक्स पाने ट्रेक के खिलाप धरना परदसन किया। उसी कारी को लेकर हम जनत में 31 और 32 के अंतरगत यहीं से सारे लोगों का आना जाना है जो जाता है और इधर नराइनपूर की तरफ जाता है और यहीं रोड एनेस से जूडता है और इसके पूरा दुरगती आप देख रहे हैं यह लोग यहां के अस्थाई लोग हैं और नगर निगम में जो लूट पाट करकर सारे सहर को जो तितर वितर किये हुए लोग हैं सारे लोग उनका विरोध कर रहे हैं और बता रहें हैं इस बार जो सिंडिकेट वेवस्था जो यहां चल रहा है उसके खिलाफ हम लोग खड़े हो गया है और सारे लोग पूर जोर समर्थन दे रहे हैं और बता रहे हैं कि जैसे ही हम इधर से आपको पूरा समर्थन दे कर जिताएंगे और जितने के साथ ही इस काम को आपको करके देंगे हम लोग इनको अस्वासन दे रहे हैं कि हम यहां के अस्थाई निवासी हैं पूरा इधर से जन समर्थन मिल रहा है और सब लोग साथ खड़े हो रहे हैं यह गारजियन है यहीं के रहने वारे ससी भूसन जी है यह हो गए सचीन जी हो गए सब लोग यहां पे एक ठा होकर एक साथ चल कर एक काफिला बन गया है अब और जनता ही इस बार तैक करेगा कि जितने सिंडिकेट वाले लोग हैं इसका चेहरा फास हो चुका हुआ है सब लोगों को पता चल गया है कि कौन-कौन परतियासी सिंडिकेट में फसे हुए हैं और सारे सिंडिकेट इस बार धोस्त हो जाएगा जनता पहली बार डारेक्ट मेर का चुनाब कर रही है और ऐसे परत्यासी चाहते हैं कि जो 24 घंटा उनके बीच में काम किया है काम करता रहेगा और हम यहां के अस्थाई हैं सारे लोगों को पता है इसलिए इस बार कोई सिंडिकेट नहीं चलेगा सब लोग इस बार धोस्त हो जाएंगे चर्खा चाप प इसके पेर बनाती है तो हम संकल पत्र निकाले थे उसमें बताए हैं जहां जहां पे लोगों को रहना जुभर है आप देख रहा है नरकमा इस्तिती बना हुआ है हर वाड का परिस्तिती अलग-अलग है पर दूसर यहां की मुख समस्या भी बन गई है और इससे दो लाग प पत्र में लिखा हुआ हम उसको दूर करेंगे और यहां हमारे सबसे पहली प्रात्मिक्ता होगी यहां पर हम लोग पर दूसरं से कैसे निजहात हो उस पर हम जल्द से जल्द काम करें गोला मिर्चाई मंडी में मेर प्रत्याशी राकेश कुमार पिंटू को लोगों से अपार समर्थन मिल रहा है जाले की अपील की जै कबूतर ताय कबूतर पूरे सहर मुझापरपुट में कबूतर उड़ रहा है और ठेला भी साथ साथ है उम्मेर के लिए और बहुत अच्छा ऐसा लहर जैसे की बिजिंदर चोधरी विधाई जी के लिए लहर बना रहता है उसी तरह लहर इनका भी ब कंब लिया है कि अगर बिधायक अलग है मेर अलग है तो कामगरवराता है एक दूसरे को कटस होती आई और कटस होने काम इस बार खतम रहेगी क्योंकि बिधायक मेयर मिल करके ये स्मार्ट कैसे और अच्छा बने इसके लिए कियां वाद 18 के इमाम गंज मुहले में जन संपर्क अभियान के मेर प्रत्यासित सहनवाज इकवाल को लोगों का समर्थन मिल रहा है। आज हम लोग बहुता वाड नमबर चार में गटा कर लिया और जो भी इलाका है अंदर में यहां घुम घुम कर हम जंता मानिकों से अफील कर रहे हैं कि आप मुझे वोट दिए मारूती भांचा पर जो हमारा करम संख्या 13 पर है और सभी लोगों का आपार इसमें प्यार और स जवान को जिताने का काम करेंगी मुझे पूरी उमीर है कहड़ जगा हम जा रहे हैं अपार समर्थन लोगों में इस बार है कि बदलाव लाना है मुझफफर पूर में बदलाव लाना है और नगर टिंगम को किंग मेकरों से चुटकारा दिलाना अब समय चला एक छोड़ी स बाजार से सस्ता सबसे अच्छा चुन्मी लाल मेगा मौल मुझफफर पूर में भी धूम मचाने के लिए आ गया है शादी ववा के लिए है लेंगे की सबसे बड़ी कलेक्शन दुलान के मन को भाय यहां की ब्राइडल हैंगा चुन्मी हम सभी का खयार रखते हुए आपके बजट में माल्टी नेशनल ब्रैंड से लेकर लो रेंज तक के ब्रैंडों की बहतरीन कलेक्शन के साथ सारीयों का अनंतसंसार समेटे हुए है दूले राजा के लिए भी सूट और सेरवानी की लाजबाब रेंज मैंस्वेर की भी ब्रैंडड कलेक्शन के साथ लो मेगा मॉल सरय अगंज टावर की समीर अखारा घाट रोड मुझजफरपुर क्रिश्मस और नियूएर को लेकर शोहरवासियों के लिए तिलक मैदान में एक्सक्लूसिब जूलो के साथ डिजनी लैंड मेला का आयूजन क्या गया इस वर्स इस मेले में एक से बढ़कर एक जूलो की रेंज उतारी गई है वो भी कम कीमतों पर ब्रेक डांस, चांधतारा, टोडा टोडा, वर्टर बोटिंग, ड्रैगन ट्रे और बच्चों के लिए छोटे जूलो की सभी रेंज उतारी गई है इसके अलावा लुधियाना, राजस्थान, कास्मीर के परिधानों के अलावे हैंड क्राफ्टिंग के स्टॉल लगाए गए हैं वो भी सस्ती दरोपर एक बार हमारे यहां अवश्य पधारे तिलक मैदान डिजनी लैंड मीले में जिले की शान बन चुकी बाबा लहठी अब लोगों की जरूरत बन चुकी है अध्याधूनिक रेंज और भरोसे को समेटे हुए लोगों के लिए नई नई डिजाइनर लहठी उतारते रहते हैं एश्वरिया राय बच्चन सचिन तंदूलकर की पत्नी से लेकर न जाने कितने सारे नामी हस्तिया इस लहठी के दिवाने हो चुके हैं लोगों के साथ ने ही बाबा लहठी की पहचान देश से लेकर विदेश तक बनाई है एसा साथ बनाई रखने के लिए आप लोगों का तही दिल से थन्यवाद कहते हैं कि मन्ζिल उन्ही को मिलती है, जिनके सपनों में जान होती है पंखों से कुछ नहीं होता, हासलों से उड़ान होती है तो अगर आप में भी है जजबा, कुछ कर दिखाने का अगर आपके अंदर भी है एक Genius, अगर आप भी छुना चाते हैं, आस्मान की उचायों को क्रैक करना चाते हैं, IIT JEE, AIMS, NEET, NTSC, KVPY या फिर Olympiad, तो आपके होसलों को उडान देने के लिए है Genius Classes, जीहाद सही सुना आपने Genius Classes for IIT JEE, AIMS, NEET, NTSC, KVPY, Olympiad for 8th, 9th, 10th, 11th, 12th and Target, अपने बेहतरीन सक्सेस रिकॉर्ड के साथ सफलता की नई उचायां गढ़ रहा है, Genius Classes, तो My Dear Students, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th and Target के लिए नए बैचेस शुरू होने वाले हैं, Genius Classes में जहाँ है separate hostel for boys and girls, जली से पता नोट करें, Genius Classes, Study Center, Pankaj Market, सरया गंज मुजफरपूर, अधिक जानकारी के लिए कॉल करें, 76350-91378 या फिर 76350-91387 या फिर आप कॉल कर सकते हैं, 76350-91396 या 900-691-690 पर या फिर 91284-82268 Genius Classes, For more information, visit our website www.geniusclasses.in or email us on info at geniusclasses.in, registrations are open and new batches are starting soon, rush to Genius Classes, Study Center, Pankaj Market, सरया गंज मुजफरपूर, अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान, माभवानी डेक और प्रावेट लिमिटेट के साथ, जो है Authorized Distributor of कजारिया, देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं, और जहां मिलती है सभे प्रकार के Indian and imported grain eye, Marble, Sanitary, एवं Kota Stone का अनोखा, एवं आकर्जग संग्रे, माभवानी डेक और प्रावेट लिमिटेड मतलब, A Complete Floor Solutions, आपका भरपूर प्यार और साथ मिलने के कारण, ग्राहकों की सुविधा को देखते वे, नील कमल का फैक्टरी आउटलेट का दूसरा ब्रांच, अखारगाट रोड के एपसी के सामने खुल गया है, जिसमें ग्राहकों को सभी प्रोडक्ट पर विशेश छूट दी जा रही है, वहीं नील कमल का पहला ब्रांच मिठनपूरा नरायनपूर रोड वेश्वाली मैनेज्मेंट की सामने है, जो की लगतार ग्राहकों की सेवा करता आ रहा है, उतर बिहार का पहला एक्स्क्लूसिव शोरूम है, जहां ओफिस फर्नेचर और होम फर्नेचर की सभी रेंज उप्राथ है, तो एक बार सीवा करने का मौका जरूर दे है, पहला ब्रांच मिठनपूरा नरायनपूर रोड और दूसरा ब्रांच अखारा खाट रोड, हमारा मुबाइल नंबर है 933-49-00888 और 700-43-20580, नील कमल का एस्क्लूसिफ सोरूम जो पहले से मिठनपूरा नरायनपूर रोड में अपोजित बैसाली रूलर मेनेजमिन्ट में चला आ रहा है, वहाँ पे हमें आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला और इसलिए हम लोगों ने अपना दूसरा ब्रांच सार्तक सेल्सर्ण मार्केटिंग के जॉइन्ट वेंचर से अखारागाट रोड में, के एपसी के सामने किस्टना टॉकिस के बगल में सुविदा कॉंपलेक्स में हम लोगों ने खोला है जो की कंपनी का फैक्टरी आउटलेट है जहां नील कमल के बिस्तरित रेंज आपको 40% तक के डिसकाउंट पे मिलेंगे और मैट्रेस का भी एक बिस्तरित रेंज है और आ आपको फिनांस की भी सुविदा है आप अपने घरों को फिर से बहुत अच्छी से सजा सकते हैं ब्रेक के बाद आप तमाम दर्सों का फिर से स्वागत है अब खबरों के लिए चलते हैं आगे की ओर मेर प्रत्याशी वशीम अहमद मुन्ना ने रामबाग चौरिंग में को मेर बनाते हैं तो सबसे पहले भ्रष्टाचार वेरोजगारी और निगम से संबंदित जो भी कारे होंगे उसे जल से जल पूरा करूंगा वहीं मेर प्रत्याशी वशीम एहमद मुन्ना ने कहा कि अगर हमें जनता एक बार मौका देती है तो मुझजफरपुर को एक सुन कुछा है काफी बेहतर है जो है समझे ये समझे हमें लोह का प्यार और लोग का आशिरवाद हमने है जो सोसल वर्क मैंने किया उसका रिटर्निंग में हमें जहां भी जा रहे हैं मुझभपर्पुर में तमाम लोग के दिल में समझी हमारे परती काफी ज्यादा समझीए महबध है जिस वह से हमें जहां तक रगता है यह मेर का चुनाव जो है यह हमारे लिए जो है मुझपर्क की जंता आसिरवाद देता हुए हमें जो ताच पेनाने का कार करेगी जन्द संपर्क में आज जो हम लोग जो है मिठनपूरा साथ पूरा और अभी हम लोग रामबाग चोरी में जो खड़े हैं लगातार जो है समझे हम लोग का जन्द संप परक्र में अभियान में हमें काफी बेहतर जो है रिजल्ट हमें देखने को मिलदा है लोगों से जी रुजान मिलदा है मेर प्रत्यासी सुरेश कुमार पपू की धरम पत्नी भी चुनाबी मैदान में उतरी कई मोहले में जन्सपर कर अपने पती के लिए बोट मांगी नगर निकाए के प्रधम चुनाब के बाद दूसरे चुनाब में महज कुछी दिन सेस बचे हैं जिसके लेकर प्रत्यासी अपने जीत सुनशित करने को लेकर चुनाब पर चार तेज कर दी है वहीं सहर में मेरपत के प्रत्यासी पुर्व मेर सुरेश कुमार के समर्थन में उनकी पत्नी मनिसा देवी दरजनो समर्थनों के साथ ब्रंपूरा की कई महले में जनसंपर्क अभियान चलाया इस दौरान उन्होंने प्रू मेर सुरेश कुमार्ड ने सहर के विकास में साड़े चार साल किये गए काड़ियों को बताते हुए जनता से मद्दान करने की अपेल की इस दोरान उन्होंने बताया साधे चार साल में सहर के विकास में सुरेश कुमार ने कहीं महत्पुन काड किये हैं जिसे जनता जानती है नीगम के राजनेती की कारर उन्हें छे महिने में काड़िकाल से सडियंत कर हटा दिया इस बार जनता को मेर चुनने का अधिकार है उन्हें पुर्ण बिस्वास है कि जनता उनका साथ देगी जो हमारे पती काम की है उसी मुद्य के लेकर आई है जैसे जाम की समस्या है यहां पर जो पानी लगता है उसका समस्या है बहुत ही अच्छा रिस्वांस मिल्दा है बहुत अच्छा और यहां पर इसकूल का सुविधा महिला सब के बाहर में सोचाले नहीं है उसका सुविधा सब सुविधा कराएंगे और बहुत से सुवधा है जिसको देना है और बहुत से काम किये हुए है वो और बहुत परेसानी भी किये इनको लोग मांसिक टॉचर भी दिये उसके बाब जुद भी इच्छेत्र में आये और पांच महिना से अपने मुझापरपुर के जनता मालिक के बीच में है जितने के बाद जो भी समस्या है जो पहले के काम अधूरा है मेर साहब का उनको पूरा करेंगे और शिक्षा और जाम और पानी के जल जल्माओं पर बेसी काम करेंगे किया रिस्पॉंस मिलना है अभी आप अच्छा रिपोंस मिलना है और बहुत से अमीद्वार का किंग में कर भी साथ में घूम रहा हुससे हम लोग कोई फर्क नहीं है क्योंकि हम लोग अपना आप में अच्छे से लडाई होगा तभी न जितने का मजा आयेगा इसलिए मरीजों की पड़िशानी देखते हुए स्वास्त विभाग ने सदर अस्पताल में जीवका स्वास्त सहायता केंद्र की सुरुआत की सदर अस्पताल के मुख्य प्राइवेट गेट के ठीक सामने इमर्जेंसी कक्ष के पास में आई हल्प यो केंद्र की सुरुआत सोमवार को की गई SKMCH में DM प्रनव कुमार ने वही सदर अस्पताल में सिविल सर्जन डॉक्टर यूशी शर्मा ने उद्गाटन किया इस केंद्र पर तीन शिफ्ट में कर्मियों को लगाया गया है ताकि दिन या रात किसी भी समय आने वाले मरीज और उसके अभिवावकों को अस्पताल के विभिन विभावगों के बारे में जानकारी मिल सके ग्रामीन, इलाकों से मरीज और अभिवावक, SKMCH और सदर अस्पताल आते हैं लेकिन उन्हें यह पता नहीं चल पाता कि किस रोग के डॉक्टर कहा पर मिलते हैं लेकिन में आई हेल्प यो केंद्र पर जानकार कर्मियों के कारण अब मरीज और उनके अभिवावकों को पूरी जानकारी मिल सकेगी विभिन विभागों का OPD कहा है, दवा वितरन काउंटर कहा है, पुर्जा काउंटर कहा है, इस सब की जानकारी उपलब्द हो सकेगी मरीज आते हैं जबकि एमर्जेंसी में भी प्रतिदन सौ से ज़ाधा मरीज इलाज कराने के लिए आते हैं इतने मरीज और उनके अभिवावकों को काफी सहूलियत होगी वे मेयाई हेल्प यू डेस्ट पर जानकारी ले सकेंगे और स्केंश के प्रांगन में जीव का स्वास सहायता केंद्र का आसुभरम भी किया गया है और विशेश सुपसवद्देश से है कि इन्फरमेशन डेस में या रियल्प यू बूथ या रिसेप्सन के रूप में या कारिये करेगा जिसमें कि अपने ही लोगों के द्वारा और यथा संभव गाइड किया जाएगा आवशक्ता होने पर उसको हर तरह की सुविधा और सहायता उपलब्त कराई जाएगी और जीविका के द्वारा जो लगतार नयने चित्रों में कारिये की जा रहे हैं तो यह बहतरीन पहल है और हम लोग उमीद करते हैं कि स्वास करता और इंफॉर्मेशन सुचना उपलब्त कराई जाएगे तो इसके बहतरीन तरीके से संचालन के लिए में अपने कामनाय व्यक्त रहता है सर्थ मिशन सिक्स्टी के तहत क्या-क्या कुछ सुधार किया जा रहा है लेकि मिशन सिक्स्टी के तहत सदर हस्पताल और इसके म करने हस्पतालों को भी हम लोगों ने टेक अप किया है जिसमें की कोशिश की जाड़ी है कि वहां जो स्वास से माइप पहले से चल रही है अक्शली दो तरीके से हम लोग उसमें प्यास कर रहे हैं एक तो जो इंफ्रास्ट्रक्चरल चेंज़ेशन को कैसे बहतरीन किया जा ओपी डी काउंटर था ओपीडी काउंटर आलग किया गया है और इसे तरह कही कार्य यह चाय रहे हैं उसी तरह से सिके मसी अच में आप या अज मीटिंग हौल लेख रहे हैं इसके तो निप्वाइड खाए जो वह सब् 밑 की घृज आन्या छीज यो कि vibration में न इन प्रों के स उनों को आते पहले पुछना होगा कि परियोजन आपका क्या है अगर परियोजन स्वास से समधित कोई समस्रा से समधित है तो उनकी उची तो जग़ा पर उनको मारदरस्यत कर दिया जाएगा कि आप फलाने रूम में जाएगा वहां पर राज्स्टेशन होगा और फलाने जनकारी उनको रहेगी जो वो जो पुछने वाला आदमी जो पुछेंगे उनको बताएंगे ताकि हमारी स्थेवा जो है बुनोतापुर्ण हो सके लोगों की परसानिया कम से कम हो सके कि यहां वाले मैं सक्सेट लिखावा जिवका और जिवका के पड़िवार के यह मैं उसी समय जब मैं उस घाटन कर रहा था तो मैं बता दिया कि कहीं से भी यह सिमित नहीं है गलत उसमें लिखा गया है जिविका के द्वारा उसमें जो एचार रहेंगे जो मानो संसाधन जो जो कुछ बना हुआ है जो काउंटर अब देख रहे हैं प्लेटफर्म जो बना हुआ है वो काउंटर जो है मेरा है मेरे द्वारा बनवाया गया है और उसमें मानो बल के रूप में जिवका के जो दीदी रहेंगे उनके द्वारा कुछ परसिछन दिया गया है एमस में जो म अधिकर्मन के खिलाप याजगा पर सुनवाई करते हुए नियाले ने चार महने के अंदर जांच रिपोर्ट मांगे। अचार चंद किसोर पड़ासर ने हाई कोट में याजगा दायर कर बताया कि इस्टेशन रोट के सामने इस्थित पार्किंग अस्थल एवं जिला परसद कारियालों के सामने इस्थित सरकारी जमीन में अवेद रूप से निर्मान कर कबजा कर लिया गया है। इसके अलावा इस्टेशन में भी धाई फीट जमीन अतिकरमित कर ली गई है। उन्होंने इस जमीन को खाली कराने की मांग किया है। आचारी चंद की सोर परासन ने बताया कि अगर परसासन की ओर से अतिकरमित के खिलाफ खाली कराया जाता है तो उसे जिले में अवेद कबजा कराने वाले की मनुवल तूटेगा। में स्टेशन रोड में जिला परिशद कारयाले के सामने जिला परिशद मार्केट है जिसमें काफी होटल्स हैं और भी दुकाने हैं वहाँ पार्किंग प्लेस है उस पार्किंग प्लेस को घेर कर यहां के एक राजनितिक भू माफिया ने दुमंजला मार्केट बना दिया ह और उसमें उस जमीन का तो दुरुपियों किया ही है नियम बिरुदधंग से, साथ ही जो स्टेशन रोड का भी धाई फीट जमीन उसने कौवर करके और वहां पे निर्मान किया है, इसके खिलाफ मैंने अस्थानिय प्रशाशन को कम्प्लेन किया था, लेकिन चुकि उन्होंन भूमी सुधार को, साथ ही मुझफरपूर के कमिशनर को, मुझफरपूर के जिला अधिकारी को, मुझफरपूर के SSP को, नगर निगम के आयुक्त को, और लेंड रिफॉर्म के जो यहां पर डिप्टी कलेक्टर हैं, उनको कि चार महीने के अंदर इसकी जाच करके, और जो यह जो अवैध निर्मान हुआ है, अब वो सभी अवैध निर्मान तोरा जाएगा, और इससे अतिक्रमन तो हटेगा ही रोड का, साथी साथ जिला परिशत के भूम माफिया का भी डिमोशन शुरू हो जाएगा भागपा माले के कारिकरताओं ने बुल्डोजर कारवाई के खिलाप बंदी का असर सहर में नहीं देखा। सरकार के खिलाप जमकर नाडवाजी भी की, इस अफसर पर नगर सचेव सुरज कुमार सिंग ने कहा कि सरकार गड़ीव एवं भूमिहिनों को बसाने की बात करती है, लेकिन मुझहपरपुर में भूमिहिनों को बसाने की बजाए उजारा जा रहा है, अतिकरण के नाम पर भूमिहिनों को घर तोरे जाड़े हैं, सरकार को गड़ीवों तो काम तो चाहिए, लेकिन उसे सहर में बसाना नहीं चाहते हैं, हम लोगों की मांग है कि सरकार पहले भूमिहिनों को बसाए और तीन-तिन डिसमिल जमिन मुहिया कराए, उसके बाद अतिकरण खाली कराए जा आज मुझा फरपुर बंद का हवान हमारी पार्टी भागपामाले ने किया है, जिस बंद को अभूत पूर्व समर्थन मिला है, हम लोगों ने बिलकुल एक दिन के नोटिस पर, बहुत सारे लोगों को जानकारी तक नहीं मिल पाई, कि आज आज सहर बंद रहेगा, लेकिन इस सहर के अंदर जिस तरीके से दुकंदारों ने सहर बंद को अपना समर्थन दिया है, वो काबले तारीफ है, और इसे एक बात साबित हो गया, कि सहर के लोग इस बात को जानते हैं, कि सहर के अंदर में जो बुल्दोजर चल रहा है, ये बुल्दोजर बिलकुल गलत चल रखाएं यह बोन डोज़्यार नहीं चलना चाहिए आपको गरीबों की ज़रूथ हैं इस गोँविव को पहलें आपम उचाने से पहले आप पहले गरीबों को तृन डिस्मील ईमीना का पड़चा दिजिए। उनको समझे कि बसाइए! उसके बाद समझे कि आपको उजारना ईरोतिा नहीं होगी। आपंगा पड़चा तौन दिजिए। आपंगे ऐनको जमीन दिजिए। कि जब हमारा परिबार रोड पर आही जाएगा जब हम परिबार के समीथ रोड पर आही जाएंगे तो ठीक है पर सासों अपना काम करें एस वर गरीब मरेंगे जानbach यह कि जिस दिन जिस दिन गरीब मरने तक पहुच गए जान दाइगे जिस दिन गरीबों ने संकल पले लिया कि हमको मरना है उस दिन जान दाइए कि दुनिया की बड़ी से बड़ी हुकुमत को ये गरीब हिला कर रखते हैं करें गोली चलवादे वह समझे काम करें वह समझे उनका समझे ड्यूटी है यहां वह उनका काम है लेकिन बंद करने फोरे रुकेंगे बंद क्यों हो रहा है बता ही जड़ा हम घर तोड़ दियेगा हम समझे विरुद भी नहीं करें हम जाए आप से परमिशन लेने के लिए आ आप हमको पर्मिशन देंगे, आप बुल्डूजर लगबारें और समझे क्या बंद करने का पर्मिशन हमको देंगे, हमारा पूरा परिबार सरक प्याने वाला है। में सवार तीन अन्य लोग भी घायल हो गया। इस दोरान तुर्की के समीब दो गाडिया आपस में टकरा गई। दुर घटना गरस्त गारियों को बचाने की चकर में उनकी गारी सरक पर ही पलट गई। वहीं पीछे से आ रही एक अन्य गारी भी टकरा गई। घटना के बाद मौके पर अफरा तफरी की स्तिती बन गई। बताया जा रहा है कि घटना में चार गारिया छती गरस्त हो गई। एक गारी बुड़ी तरह से छती गरस्त हो गई है। वहीं मौके पर सरक जाम हो गया। खबरों का सिलसला हुआ यहीं समाप। हमें और हमाई टीम को दीजी इजाजत। फिर मिलते हैं सहर के तमाम खबरों के साथ।